एमसीडी करमचारियों के बकाय वेतन और पेंशन वामले में दिल्ली हाइकोट ने सक्त चेतावनी जारी की है कोट ने काया कि अगले चार हफ्तों के भीतर सैलरी का भुकतान पूर्ण रूप से हो जाए नई तो हम केंद्र को कहेंगे कि वो इसे भंग कर दे दिल्ली उचन्याले ने एमसीडी को डिसाल्व करने की बड़ी चेतावनी दी है हाइकोट ने सेवा रत करमचारियों के बेतन और पूर्व करमचारियों की पेंशन और बकाय का भुकतान करने में विफल रहने पर दिल्ली नगर निगम को फटका लगाई है कोट ने का है कि करमचारियों का बेतन उन्हें मिलना चाहिए अगर दिल्ली नगर निगम इसमें विफल रहती है तो डिसाल्व करने पर विचार कर सकते है दिली हाई कोट ने शुकरवार को सक्त लहजे में चेतावनी देते हुए कहा कि करमचारियों का मूल वेतन होता है अगर MCD इसका भुकतान करने में सफल नहीं हो रही है तो इसे भंग किया जा सकता है कोट ने चार हफते का समय दिया है करमियों की सैलरी और पेंशन का भुकतान तैस समय में करने के लिए कहा गिया है कोट ने कहा है कि चार हफतों में सैलरी का भुकतान नहीं हुआ तो हम केंदर को कहेंगे कि वो इसे भंग कर दें MCD कर्मियों के salary pension मामले में इससे पहले भी कोट ने सक्त रुख अक्तियार किया था पहले हुई सुझवाई के दोरान कोट ने कहा था कि हम अब इंतजार नहीं कर सकते कर्मचारियों सेवा निवरत कर्मी वेतन और पेंशन के लिए निरंतत नजार नहीं कर सकते कोड ने ये भी कहा था कि अब हमारे आदेश पर एग्जिक्यूशन का वक्त है हम उमीद में बैठें नहीं रह सकते दिली हाई कोड ने पहले हुई सुनवाई के दुरान भी कहा था कि मौजूदा करमचारियों सेवा निवरत कर्मियों को वेतन का भुकतान न करने समय दिन माबला लंबे समय पहसे है साथवे वेतनायों के अंसार कर्मशारियों का भुखतान करना M.C.D. का वैधानिक दायत है। बड़ा कदम उठाएगी वीडियो डैस NBT Online